Welcome viewers on my YouTube channel. I am going to explain your fifth chapter Footprints Without Feet. जो आपका फिफ्थ चैप्टर है जिसका नाम है Footprints Without Feet. I am going to explain this chapter line by line Hindi. As always as you have to watch this video till the end. So friends, आपका चैप्टर स्टार्ट होता है। The two boys started in surprise at the fresh muddy imprints of a pair of bare feet. The two boys started in surprise. दो लड़के आश्चर्य से चौंक गए। स्टार्टेड इन सरप्राइज का मतलब होता है आश्चर्य से चौंक जाना। दो लड़के आश्चर्य से चौंक गए। At the fresh muddy imprints. At fresh मतलब ताजी, मडी इम्प्रिंट्स कीचड़ से सनी हुई छाप को देखकर जो दो लड़के से आश्चर्य से चौंक गए। Of a pair of bare feet, और किसकी ये छाप थे? एक जोड़ी नंगे पैरों के जो छाप थे, जो कीचड़ से सनी हुए थे, जो ताजे थे, इनको देखकर दो लड़के थे आश्चर्य से चौंक गए। So once again you have to see the two boys started in surprise. दो लड़के आश्चर्य से चौंक गए at the fresh muddy imprints of a pair of bare feet. ताजे कीचड़ से सने हुए एक जोड़ी नंगे पैरों के निशान को देखकर, उनकी छाप को देखकर जो दो लड़के थे आश्चर्य से चौंक गए। What was barefooted man doing on the steps of a house in the middle of London? What was barefooted man doing? नंगे पैर वाला व्यक्ति क्या कर रहा था? On the steps of a house, एक घर के सीढ़ियों पे नंगे पैर वाला व्यक्ति क्या कर रहा था? In the middle of London, London के बीचों बीच एक घर के सीढ़ियों पे नंगे पैर वाला व्यक्ति क्या कर रहा था? And where was the man, और सबसे बड़ी बात थी वो आदमी कहाँ था? एज द गेस्ट, जैसे वो देखते गए, जैसे वो निहारते गए, a remarkable sight meet their eyes, एक उल्लेखनीय, एक बहुत ही अद्भुत चीज उनको नजर आई। जैसे लड़के उस, उस पैरों के निशान को निहारते गए, टकटकी लगाकर देखते गए, एक बहुत ही अद्भुत, बहुत ही उल्लेखनीय नज़ारा उनको दिखाई दिया। और fresh foot mark appeared from nowhere, ताज़ा पैरों का निशान पता नहीं कहाँ से प्रकट हुआ। ठीक है, एक पता नहीं कहाँ से एक ताज़ा पैरों का निशान प्रकट हुआ। फर्दर फुटप्रिंट्स फॉलोड, और आगे जब फुटप्रिंट्स का जो फॉलो किया, अनुसरण किया, one after another descending on the steps and progressing down the street, और जैसे जैसे पैरों के निशान को उन लोगों ने फॉलो किया, जो पैरों के निशान थे सीढ़ियों से नीचे उतर रहे थे और गलियों में ये पैरों के निशान, पैरों के छाप आगे बढ़ रहे थे।
The boys followed, लड़कों ने अनुसरण किया, उसका पीछा किया। फैसिनेटेड, आश्चर्यचकित होकर लड़कों ने इनका पीछा किया। Until the muddy impression become fainter and fainter, जब तक कि पैरों का निशान, कीचड़ जो मडी इम्प्रेशन है यानी कि जो, जो कीचड़ का, कीचड़ सने हुए पैरों का जो निशान था, बीकम फेंटर, धुंधला हो गया, एंड फेंटर और धुंधला हो गया, एट लास्ट डिसअपियर्ड ऑल्टोगेदर, अंत में जाकर पूरी तरह से गायब नहीं हो गया। तब तक ये जो अश, जो लड़के थे हैरानी में आश्चर्य होकर इस पैरों के निशान को फॉलो कर रहे थे, इसका पीछा कर रहे थे। The explanation of the mystery was really simple enough. The explanation of the mystery, इस रहस्य की जो व्याख्या थी, वाज रियली सिंपल है, वास्तव में ये बहुत ही सरल थी। इस, इस रहस्य की जो व्याख्या थी यानी जो रहस्य बहुत ही सिंपल था, बहुत साधारण था। The bewildered boys had been following a scientist, ये घबराए हुए लड़के एक साइंटिस्ट का पीछा कर रहे थे। Who had just discovered how to make human body transparent, जिसने हाल ही में डिस्कवर किया था कि कैसे ह्यूमन बॉडी को, जो मानव शरीर है उसको ट्रांसपेरेंट पारदर्शी किया जा सकता है। तो घबराए हुए लड़के एक साइंटिस्ट का, बेसिकली एक साइंटिस्ट का पीछा कर रहे थे जिसने हाल ही में डिस्कवर्ड किया था कैसे मानव शरीर को ट्रांसपेरेंट पारदर्शी किया जा सकता है। Griffin the scientist had carried out experiment after experiment to prove that human body could be become invisible. तो बेसिकली साइंटिस्ट का क्या नाम था? Griffin. Griffin the scientist had carried out experiment after experiment. Griffin जो साइंटिस्ट उसने एक के बाद एक प्रयोग किए थे to prove that the human body could be could become invisible. यह साबित करने के लिए जो मानव शरीर है उसे अदृश्य किया जा सकता है, अदृश्य किया जा सकता है, उसे ट्रांसपेरेंट किया जा सकता है, उसे गायब किया जा सकता है। इसके लिए उसने बहुत सारे प्रयोग किए। Finally, he swallowed certain rare drugs and his body became as transparent as the sheet of glass. तो अंत में उसने क्या, कुछ दुर्लभ दवाइयों को निगल लिया। स्वालोड मतलब निगलना होता है। तो उसने कुछ दुर्लभ दवाइयों को खा लिया, रेयर ड्रग्स मतलब दुर्लभ दवाइयों को खा लिया। And his body become transparent, और उसका जो शरीर था बिल्कुल ट्रांसपेरेंट, बिल्कुल पारदर्शी बन गया। As the sheet of glass, जैसे ग्लास की जो चादर होती है वैसे उसका जो शरीर था बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो गया, आर पार कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। Though it also remain as solid as a glass, भले ही अंदर से उतना ही सॉलिड है जितना कि ग्लास हो, जितना कि ग्लास सॉलिड होता है, ठोस होता है, वैसे ही इसका शरीर ठोस रहा, लेकिन पूरी तरह से पारदर्शी बन गया। ठीक है। Brilliant scientist though he was, भले ही बहुत ही प्रतिभाशाली, बहुत ही इंटेलिजेंट जीनियस साइंटिस्ट था। Griffin was rather lawless person, लेकिन ग्रिफिन बहुत ज़्यादा लॉलेस पर्सन था, कानूनहीन या अनुशासनहीन व्यक्ति था। His landlord disliked him, उसका जो मकान मालिक था वो उसे डिसलाइक करता, उसे नापसंद करता, एंड ट्राई टू इजेक्ट हिम, उसे निकालने का प्रयास किया। इन द रिवेंज, बदले में Griffin set fire to the house, बदले में क्या किया, ग्रिफिन ने उसके घर में आग लगा दी। To get away without being seen he had to remove his cloth. To get away without being seen, बिना देखे बच निकलने के लिए, बिना देखे भागने के लिए ग्रिफिन को अपने कपड़े निकालने पड़े थे। Thus it was that he become homeless wanderer, तभी से वो क्या बन गया, एक होमलेस वंडर, बिना घर का घुमक्कड़ बन गया, बिना घर का और घुमक्कड़ बन गया। विदाउट क्लॉथ, बिना पैसे, बिना कपड़े के, बिना घर का वो घुमक्कड़ बन गया। विदाउट मनी, बिना पैसे के। तो this thus it was that, यही समय था, यही था, ही बिकम होमलेस, वो होमलेस बन गया, वंडरर बन गया, घुमक्कड़ बन गया, घुमंतु बन गया। विदाउट क्लॉथ विदाउट मनी, बिना पैसों के, बिना कपड़ों के। Until he happened to step in some mud and left footprint as he walked, जब तक कि उस अचानक संयोग से क्या उसका पैर कीचड़ में नहीं चला गया और उसकी जैसे जैसे वो आगे बढ़ रहा था उसके पैरों के निशान बनते गए। तब तक पूरी तरह से अदृश्य रहा, लेकिन अब संयोग से क्या उसका पैर अचानक किसी कीचड़ में चला गया और जैसे जैसे आगे बढ़ रहा था वैसे वैसे पैरों के निशान बनते जा रहे थे। अब नेक्स्ट देखिए, He escaped easily enough from the boys who followed his footprints in London. He escaped easily enough from the boys. वो आसानी से उन बच्चों से, उन लड़कों से बच निकला जो कि लंदन में उसके पैरों के निशान को फॉलो कर रहे थे। But his adventures were by no means over, लेकिन उसकी साहसी कार्य थे किसी तरह से समाप्त नहीं हुए थे। He had chosen a bad time of the year to wander about London without clothes. He had chosen bad time of the year, वो साल का सबसे खराब समय चूज किया था। To wander about London without cloth, बिना कपड़ों के लंदन में इधर भटकने के लिए उसने साल का सबसे खराब समय चुन, चुन, चूज किया था, चुनाव किया था। इट वाज मिड विंटर, ये मध्य जाड़ा चल रहा था। The air was bitterly cold, जो हवा थी बिल्कुल कड़ाके की थी, एकदम कपा देने वाली हवा थी। And he could not do without clothes, और बिना कपड़ों के उसका काम नहीं चल सकता, कुछ नहीं कर सकता था। Instead of walking about the street, he decided to slip into big London store for warmth. Instead of walking about the street, अब गलियों में इधर उधर चलने के बजाय he decided to slip into big London store, वो लंदन के बड़े स्टोर में सरकने का, अ, सर, सर, सरकने का निश्चय किया। फॉर वार्मथ, गर्मी के लिए, गर्मी पाने के लिए वो लंदन के बड़े स्टोर में सरकने का या उसमें जाने का निश्चय किया।
क्लोजिंग टाइम अराइव्ड, अब ये जो बिग स्टोर था इसका बंद करने का समय आ गया। And as soon as the doors were shut, और जैसे इसके दरवाजे बंद हुए, Griffin was able to give himself pleasure of clothing and feeding himself without regard to expense. तो Griffin was able to give himself, Griffin अपने आप को प्लेजर देने में योग्य बन गया था। फॉर ऑफ क्लॉथिंग, कपड़ों का, एंड फीडिंग हिमसेल्फ, खाने पीने का प्लेजर देने में योग्य बन गया था। विदाउट रिगार्ड टू एक्सपेंस, बिना खर्चे के परवाह किए बगैर, बिना पैसों के परवाह किए ना, बिना खर्चे के परवाह किए मैंने वो क्या किया था, अपने आप को आनंदित करने के योग्य बना दिया था वो कपड़ों के लिए और साथ साथ खाने पीने की चीज़ों से। He broke open the box, उसने क्या किया, उसने जो बॉक्सेस था उसको तोड़ के खोल दिया। And wrappers fitted himself with the warm cloth, अपने आप को गर्म कपड़े से रैप कर लिया, अपने आप गर्म और फिटेड कपड़े से अपने आप को ढक लिया, यानी गर्म और फिट कपड़े पहन लिए। Soon with shoes and overcoat and wide brimmed hat he became fully dressed and visual in visual person. शीघ्र ही उसने जूते पहन लिए, ओवरकोट पहन लिया, चौड़ी जो टोपी होती है गोल साइड वो टोपी पहन लिया, वो कैप पहन लिया। ही बिकम फुली ड्रेस्ड, पूरी तरह से ड्रेस्ड हो गया और दृश्य दिखाई, दिखाई देने वाला व्यक्ति बन गया। In the kitchen of the restaurant he found the cold meat and coffee. In the kitchen of restaurant, restaurant के किचन में ही फाउंड कोल्ड मीट, उसने क्या कोल्ड मीट पाया, ठंडी मीट, एंड कॉफ़ी, उसे कॉफ़ी भी मिल गया। And he followed up meal with sweets and wine taken from the grocery. और खाना खाने के बाद उसने क्या मिठाई भी खाए, शराब भी पिया जो कि ग्रॉसरी से लिया था, ग्रॉसरी स्टोर से लिया था। And finally he settled down to sleep on the pile of quilt. और अंत में रजाइयों के ढेर पे सोने के लिए तैयार हो गया, सोने के लिए सोने चला गया। Finally he settled down to sleep on the pile of quilt, और अंत में रजाइयों के ढेर पर जाकर सो गया। If only Griffin had managed to wake up in good time, all might have been well. If Griffin had managed to wake up in good time, अगर ग्रिफिन अच्छे समय पे उठने, उठने के लिए, उठने योग्य हो गया होता या अच्छे समय पे उठने के योग्य मैनेज किया होता, all might have been well, सब कुछ सही रहा होता। As it was, he did not wake up until the assistant were already arriving next morning. और ऐसा हुआ कि वो तब तक उठा नहीं जब तक कि जो सहायक थे अगली सुबह आ नहीं गए। उस, अब उस स्टोर पे काम करने वाले जो सहायक थे जब आ, जब तक आ नहीं तब तक वो अपने बिस्तर से उठा नहीं। When he saw a couple of them, जब उसने देखा दो लोगों को जो उसकी तरफ आ रहे थे। When he saw a couple of them, जब उसने एक जोड़ी देखा।
अप्रोचिंग, आते हुए, ही पैनिक्ड, वो डर गया, वो दहशत में आ गया, एंड बिगेन टू रन, और भागने लगा। जब उसने एक दो जोड़ी लोगों को देखा, दो लोगों को देखा जब उसकी तरफ आ रहे थे तो डर गया और डर के मारे वो भागने लगा। Then naturally gave chase, जब वो भागने तो उन्होंने स्वाभाविक उसका पीछा भी किया। And the end he was able to escape only by quickly taking off his newly founded cloth. अंत में इन लोगों से बच निकलने में सफल केवल एकमात्र चीज़ थी, quickly taking off his newly founded, नए जो कपड़े पाए थे उसको जल्दी निकाल कर फेंक कर इन लोगों से बचने में सफल रहा। So once more he found himself invisible, फिर बार, सो वंस मोर एक बार फिर, ही फाउंड हिमसेल्फ एक बार फिर वो क्या हुआ, अदृश्य हो गया, ट्रांसपेरेंट हो गया। But naked in the chill January air, लेकिन जनवरी की कड़ाके ठंड में बिल्कुल नंगा था, बिना कपड़ों के था। This time he decided to try to stock off theatrical company in the hope of finding not only clothes but also something that would hide his empty space above his shoulders. This time he decided to try to stock off theatrical company. इस बार वो थिएटर कंपनी को लुटने का, उसको भड़काने का या उसमें चोरी करने का निश्चय किया। In the hope of finding, इस उम्मीद में, फाइंडिंग not only की, इस उम्मीद में कि केवल उसे कपड़े नहीं मिलेंगे बल्कि उसे और चीज़ें मिल जाएगी जिसे अपने जो कांधे के ऊपर जो खाली स्पेस उसको ढक लेगा। तो केवल कपड़े ही नहीं मिलेंगे, कुछ और चीज़ मिल जाएगी जिससे अपने ऊपर जो कांधा है उसको ढक लेगा, यानी कोई साल वगैरह मिल जाएगी। Shivering with cold he hurried to Drury Lane. Shivering with cold, ठंड से कांपते हुए जल्दी जल्दी वो डरी लेन में चला गया। The centre of the theatre world, जो कि थिएटर वर्ल्ड का ये क्या था, ये सेंटर था। He soon found a suitable shop, शीघ्र उसे बहुत ही सुटेबल शॉप मिल गया। He made his way invisible upstairs and came out little later wearing bandage round his forehead, dark glasses, false nose, big bushy side whiskers and large hat. He soon found a suitable, शीघ्र उसे एक उचित दुकान मिल गया। He made his way invisible upstair, वो अदृश्य सीढ़ियों के द्वारा, यानी कि जो अदृश्य था वो तो अदृश्य होते हुए अप स्टेयर पर चला गया, सीढ़ियों के ऊपर ऊपरी मंजिल पर चला गया। And came out little later, और थोड़े समय बाद वापस आया, वेयरिंग बैंडेज, पट्टियाँ पहने हुई, राउंड his forehead, अपने माथे पे पट्टियाँ पहने हुए, चश्मा लगाए हुए, नकली नो, नकली नाक पहने हुए और साथ साथ लंबी जो मूछें होती है वो पहने हुए, एक बड़ा सा हट पहने हुए बाहर निकला। To escape without being seen, और बिना देखे बच निकलने की, कॉलसली अटैक द शॉपकीपर, उसने क्या किया, शॉपकीपर पे, दुकान पे बेरहमी से अटैक कर दिया, हमला कर दिया। फ्रॉम बिहाइंड, पीछे से। After which he robbed him all the money he could find, उसके बाद उसका सारा पैसा लूट लिया जो कुछ वो पा सकता था। तो पीछे से क्या किया, दुकानदार पर धक्का मारा, कॉलसली अटैक किया, उसके बाद से उसका सारा पैसा लूट लिया।
नेक्स्ट देखिए, eager to get away from the crowded London he took a train to the village of Iping. Eager to get away from crowded London, उत्सुकता थी उसे लंदन के भीड़ भीड़ से बच निकलने की उत्सुकता थी, इसलिए उसने क्या किया, he took a train to village of Iping. उसने एक ट्रेन आईपिंग के लिए पकड़ लिया, उसने आईपिंग गांव के लिए एक ट्रेन पकड़ लिया, क्योंकि लंदन की जो भीड़ थी उस भीड़ से वो बच निकलना चाहता था। Where he book two rooms at the local inn, वहाँ पे जाके लोकल जो सराय था, इन मतलब तो सराय, उस सराय में जाकर उसने दो रूम बुक कर लिए। The arrival of stranger at inn in a winter was in, in was in any case an unusual event. The arrival of stranger, एक किसी अजनबी व्यक्ति का जाड़े के समय एक सराय में आना हर तरह से क्या थी, एक असामान्य घटना थी। ठीक है, एक अजनबी का जाड़े के समय किसी सराय में आना किसी तरह से क्या थी, एक असामान्य घटना थी, एबनॉर्मल इवेंट था। A stranger of such uncommon appearance set all tongues wagging. एक स्ट्रेंजर, एक अजनबी जिसकी अपीयरेंस अनकॉमन थी, असाधारण थी, असाधारण उसका लुक था, सेट ऑल टंग वेगिंग, जिसके चलते जो सारी जुबानें थी वो हिलने लगी, सारे लोग इसी के बारे में बातें करने लगे। Mrs Hall the landlord wife made every effort to be friendly. Mrs Hall जो कि लैंडलॉर्ड, लैंडलॉर्ड जो था, लैंडलॉर्ड यानी इस सराय का जो मालिक था उसकी पत्नी थी, उन्होंने हर संभव प्रयास किया इससे, इसके साथ फ्रेंडली होने का, मित्रता होने का हर संभव प्रयास किया। But Griffin had no desire to talk, लेकिन ग्रिफिन कोई इच्छा नहीं थी उनसे बात करने की। एंड टोल्ड हर, और उसने उनसे बताया, my reason for coming to Iping is desire for solitude. और उनसे बताया कि मेरा रीजन ही, मेरा कारण है आईपिंग आने का मुख्य कारण क्या है, मैं एकांत चाहता हूँ, मैं एकांत के लिए मैं आईपिंग आया हूँ। My reason for coming to Iping is desire for solitude. मेरा रीजन है आईपिंग गाँव आने का वह है सॉलिट्यूड का, एकांत का। I do not wish to be disturbed in my work. मैं नहीं चाहता हूँ मेरे काम में कोई डिस्टर्ब करे, मैं नहीं चाहता हूँ मेरे काम में कोई बाधा डाले, मेरे काम में कोई डिस्टर्बेंस हो। Beside an accident has affected my face, इसके अतिरिक्त एक एक्सीडेंट के चलते जो मेरा चेहरा है वो थोड़ा सा प्रभावित हो चुका है। Satisfied that her guest was an eccentric scientist, और इस बात से सेटिस्फाइड होते हुए उनका जो गेस्ट था एक सन के वैज्ञानिक था। And in view of the fact, और इस सच्चाई को जानते हुए, that he had paid her in advance, कि वो उन्हें एडवांस में पे कर चुका था, पे कर दिया था। Mrs Hall was prepare to excuse his strange habits and irritable temper. Mrs Hall क्या थी, तैयार हो गई जो स्ट्रेंज हैबिट थी इस अजनबी व्यक्ति के, इस साइंटिस्ट के जो स्ट्रेंज हैबिट थे, आदत थी और उसका जो चिड़चिड़ा स्वभाव था, इसको माफ़ करने के लिए तैयार हो गई।
But the stolen money did not last long, लेकिन जो चुराया हुआ पैसा था वो काफ़ी लंबे समय तक नहीं चला। And presently Griffin had to admit, और वर्तमान में ग्रिफिन को स्वीकार करना पड़ा, that he had no ready cash, कि उसके पास अब ज़्यादा रेडी कैश नहीं है, तो उसके पास अब ज़्यादा कैश नहीं है। He pretended, however, that he was expecting cheque to arrive at any moment. He pretended, लेकिन उसने दिखावा, उसने नाटक किया। However, that he was expecting, वो उम्मीद कर रहा था, cheque to arrive at any moment, किसी भी पल उसे एक चेक उसे मिल जाएगा। उम्मीद कर रहा था किसी भी पल उसे एक, एक चेक मिल जाएगा, इसका वो नाटक कर रहा था। Shortly afterwards a curious episode occurred. उसके थोड़े समय बाद एक बहुत ही अजीब घटना घटित हुई। Very early in the morning a clergyman and his wife were awakened by noise in the study room. Very early morning, बहुत सुबह, जो क्लर्जी मैन, जो पादरी था, उसकी जो वाइफ थी, अवेकन, जाग गए by noise in the study, study room में जो शोर गुल हो रहा था उसको सुन करके जो क्लर्जी मैन था, जो पादरी था, उसकी वाइफ थी, वो जग गए। Creeping downstairs, they heard chink of money being taken from the clergyman desk. Creeping down, जब सीढ़ियों से नीचे आ रहे थे, दे हर्ड, उन्हें सुनाई दिया, chink of money being taken from the clergyman desk, clergyman के डेस्क के पैसों के निकाले जाने की आवाज़ उन्हें सुनाई दिया। Without making any noise, with poker grasped firmly in his hand, the clergyman flung open the door, surrender. ठीक है, विदाउट बीइंग एनी नॉइज, बिना कोई शोर किए, with poker grasp firmly in his hand, और उनके हाथों में पोकर मजबूती से पकड़ा हुए थे। यानी जो क्लर्जी मैन था वो बिना शोर, बिना कोई शोर किए और हाथ में मजबूती से पोकर पकड़े हुए, clergyman flung open the door, clergyman ने दरवाज़ा खोला। पोकर बेसिकली वो मुठिया होती है, ठीक है, तो क्लर्जी मैन ने क्या दरवाज़ा वाइड ओपन किया और कहा सरेंडर, सरेंडर करो। अब इस पैराग्राफ में देखिए, Then to his amazement he realized that the room appeared to be empty. ठीक है, then his amazement, तब उसे रियलाइज, तब आश्चर्य में, then his amazement, तब उसे आश्चर्य हुआ, ही रियलाइज्ड, जब उसने रियलाइज किया, that room appeared to be empty, कि रूम खाली प्रतीत होता था, तब उसे बहुत ज़्यादा आश्चर्य हुआ। He and his wife looked under the desk and behind the curtains and even up the chimney. He and his wife, वह और उसकी पत्नी ने डेस्क के नीचे देखा, पर्दों के पीछे देखा, यहाँ तक चिमनी के ऊपर भी देखा। There was not sign of anybody, किसी भी व्यक्ति का कोई सुराग नहीं था। At the desk had been open and housekeeping money was missing, फिर भी डेस्क खुला हुआ था और घर का जो हाउस कीपिंग मनी था वो गायब हो चुका था। Extraordinary affairs the clergyman kept saying for the rest of the day. पूरे दिन जो क्लर्जी मैन था, जो पादरी था, यही कहता रहा बहुत अद्भुत घटना हुई है।
कमरा बंद था और वहाँ से पैसा गायब हो गया, कोई व्यक्ति था ही नहीं। तो extraordinary affair the clergyman kept saying for the rest of the day. पूरा दिन क्लर्जीमैन यही कहता रहा, बहुत अद्भुत घटना हुई और पूरा पैसा गायब हो गया। But it was not extraordinary as the behaviour of Mrs Hall's furniture a little later that morning. लेकिन उतना ही अद्भुत नहीं था, उस उतना भी अद्भुत नहीं था जितना कि मिसेस हॉल के फर्नीचर के बिहेवियर का था, जो कि उस सुबह थोड़ी देर बाद हुई थी। The landlord and his wife were up early. जो लैंडलॉर्ड और उसकी जो वाइफ थी वो आज सुबह जल्दी उठ गए। And were surprised to see the scientist door wide open. और उन्हें आश्चर्य हुआ देख कर कि जो साइंटिस्ट का जो दरवाज़ा था जो पूरी तरह से खुला हुआ था। Usually it was shut and locked. सामान्यतः ये दरवाज़ा क्या होता, शट रहता था, बंद रहता, यानी शट रहता था और पूरी तरह से लॉक रहता था। तो आज उन्हें सरप्राइज हुआ कि जो साइंटिस्ट का जो दरवाज़ा था पूरी तरह से वाइड ओपन था, सामान्यतः ये दरवाज़ा बंद रहता था या लॉक रहता था। ठीक है। And he, he was furious if any anyone enter his room. और वो आग बबूला हो, क्रोधित हो जाता जब कोई उसके कमरे में प्रवेश कर दिया, यानी साइंटिस्ट के कमरे में जो कोई प्रवेश करता था वो गुस्से में हो जाता था। The opportunity seem too good to be missed. Opportunity ये अवसर ऐसा था कि इसको मिस नहीं किया जा सकता, इतना अच्छा अवसर था इसको मिस नहीं किया जा सकता। They peeped round the door, इसलिए उन्होंने क्या किया, दरवाजे के चारों ओर देखा, झांका, सा नोबडी, पाया कि वहाँ कोई नहीं था। एंड डिसाइडेड टू इन्वेस्टिगेट, तब उन्होंने अंदर जाकर इन्वेस्टिगेट, जांच करने का फैसला किया। बेड क्लॉथ्स वर कोल्ड, जो बेडशीट थे वो क्या थे, ठंडे थे। Showing that the scientist must have been off for some time, ये बात को संकेत कर दिखा दे रहे थे, बता रहे थे कि साइंटिस्ट कुछ समय के लिए जरूर बाहर रहा होगा। एंड स्ट्रेंजर स्टील, और सबसे बड़ी ये थी the clothes and bandage he always wore were lying about the room. सबसे बड़ी आश्चर्य की बात, सबसे बड़ी अजीब बात ये थी जो कपड़े, जो पट्टियाँ जो अक्सर वो पहने रखता था वो इधर उधर कमरे में पड़ी हुई थी। All of Mrs. Sudden, all of sudden Mrs. Hall heard sniff close to her ear. All of sudden, अचानक मिसेस हॉल को उनके कान के पास, ठीक है, all of sudden Mrs. Hall heard a sniff close to her ear. अचानक मिसेस हॉल को उनके कान के पास स्निफ करने की, सूंघने की आवाज़ सुनाई दी। A moment later the hat bedpost leapt up and dashed itself into her face. A moment later, थोड़े समय बाद जो कि हैट जो कि एक बेड पोस्ट होता है, जो बेड होता है चार पोस्ट होता है, चार कोना होता है, उस वहाँ पे क्या था, वहाँ पे कैप रखा था, वो कैप का उछलने लगा and dashed itself into her face, और उछलते हुए उनके चेहरे पे आ गया। तो एक ही बेड पोस्ट पे साइंटिस्ट का जो कैप रखा हुआ था उछला और उस, उसके बाद मिसेस हॉल के चेहरे पे आ गया।
Then the bedroom chair become alive, उसके बाद जो बेडरूम चेयर था वो भी जीवित हो गया, जो बेडरूम का जो कुर्सी था वो भी क्या हुआ, जीवित हो गया। स्प्रिंगिंग इनटू द एयर, और हवा में एयर में वो क्या हुआ, झूलने लगा। And charged straight at her legs foremost, और आगे अपने पैरों पे बढ़ने लगा। As she and her husband turned away in the terror, जैसे वह और उनके हस्बैंड भय से वहाँ से भागने लगे, भय से भागे। The extraordinary chair push them both out of the room, जो अद्भुत जो चेयर थी इन दोनों लोगों को कमरे से धक्का मार के बाहर निकाल दी। And then appear to slam, then the appear to slam and lock the door after them, उसके बाद से क्या हुआ, दरवाज़ा बंद हो गया, लॉक हो गया। उसके बाद धड़ाम से दरवाज़ा बंद हुआ और उसके बाद से लॉक हो गया। यानी कि जो अजनबी चेयर, चेयर थी, जो जीवित चेयर थी, उसने क्या किया, इन दोनों लोगों को धक्का मार के कमरे से बाहर कर दिया। उसके बाद से कमरे का दरवाज़ा धड़ाम से लॉक हुआ और पूरी तरह से बंद हो गया। Miss Hall almost fell down the stairs in hysterics. Mister जो हॉल थी वो लगभग मेंटल डिसऑर्डर के चलते, हैस्टिक्स मतलब, अ, मेंटल डिसबैलेंस के चलते वो लगभग गिरने वाली थी, सीढ़ियों पर लगभग गिरने, गिर गई, लगभग गिर गई। She was convinced that the room was haunted by spirit, वो इस बात को उन्हें यकीन हो गया रूम के अंदर अब भूत रहते थे, ठीक है, भूत रहते हैं, इस बात को उन्हें पूरा यकीन हो गया। She was convinced that that the room was haunted by spirit, इस बात को उन्हें यकीन हो, कन्विंस कर लिया अपने आप को कि रूम में अब आत्माएँ रहती हैं। And that the stranger had that the stranger had somehow caused these enter into the furniture, और किसी तरह से इस अजनबी ने क्या किया, इस अजनबी के कारण ये जो आत्माएँ हैं वो फर्नीचर में प्रवेश कर गई हैं। My poor mother used to sit in that chair, मेरी जो बेचारी माँ थी वो इस चेयर पे, मेरी जो बेचारी अम्मा थी इस चेयर पे बैठा करती थी। सी मोन, वो रोते हुए बोली, मोन मतलब रोना, कराते हुए बोलती, कराते हुए बोली कि बेचारी जो मेरी माँ मदर थी इस चेयर पे बैठा करती थी। To think it should rise up against me, और इस बार मैं सोच रहा हूँ कि यह मेरे खिलाफ उठ खड़ा हुआ है। The feeling among the neighbours was the troubles was caused by witchcraft. The feeling among the neighbours, जो पड़ोसियों के बीच में जो भावनाएँ थी, was that trouble was caused by witchcraft, ये जो मुसीबत आई थी जादू टोना की वजह से आई थी। जो पड़ोसी थे वो कहते ये ट्रबल, ये जो परेशानी जो आई है वो जादू टोना की वजह से आई है। But witchcraft or not, when news of burglar at the clergyman home become known, लेकिन जादू टोना है कि नहीं है, जब न्यूज, जब चोरी की जो खबर थी, जो क्लर्जीमैन जो पादरी था उसके घर की जब चोरी खबर जब सब लोगों को पता चली, the stranger scientist was strongly suspected of having hand in it. ठीक है, जो अजनबी साइंटिस्ट जो जो एक स्ट्रेंजर जो साइंटिस्ट है उस पर सबका नजर गई, सारे लोग उसी पे संत, संदेह करने लगे। The stranger scientist was strongly suspect, जो स्ट्रेंजर साइंटिस्ट था, जो अजनबी साइंटिस्ट था, उस पर ज़्यादा शक किया गया। Of having hand hand on it, इसमें हाथ होने का ज़्यादा शक उसको किया गया। सस्पिशन ग्रू इवन स्ट्रॉन्गर, जो संदेह था, जो शंका था, और ज़्यादा बढ़ गया। When he suddenly produce some ready cash, जब उस अचानक उसने रेडी कैश प्रोड्यूस किया, दिया, तो शंका और बढ़ गया। Though he had admitted not long before he had no money, भले कुछ समय पहले उसने एडमिट किया था, स्वीकार किया था कि उसके पास पैसा नहीं है, लेकिन जैसे उसने रेडी कैश दिया, उसने कैश पैसा दिया, तो सबका संदेह और ज़्यादा बढ़ गया कि ये क्लर्जी मैन के घर इसने ही चोरी किया होगा। The village constable was secretly sent for a village constable को चुपके से बुला दिया गया। Instead of waiting for the constable, Mrs Hall went to the scientist. Instead of waiting for constable, constable के इंतजार की, किए बगैर Mrs Hall went to the scientist, Mrs Hall scientist के पास गई, who had somehow mysteriously appeared from his empty room, empty bedroom. वो किसी रहस्यमय तरीके से अपने खाली बेडरूम में प्रकट हो चुका था। I want to know what you have been doing to my chair upstair. I want to know what you have been doing, तुम क्या कर रहे हो, टू my chair upstair, मेरी ऊपरी मंजिल में मेरे चेयर के साथ तुम क्या कर रहे हो, मैं जानना चाहूँगी, मैं जानना चाहती हूँ। सी डिमांड है, उन्होंने डिमांड की, बताओ तुम मेरे चेयर के साथ ऊपरी मंजिल में क्या कर रहे हो। And I want to know how it is you come out of an empty room, और मैं ये भी जानना चाहूँ कि तुम एम्प्टी रूम में, एम्प्टी रूम से कैसे बाहर निकले। How you come out of an empty room, एक खाली कमरे में कैसे प्रवेश किए ना। How you enter locked room, ठीक है, I sorry I want to know how it is you come out of an empty room. मैं ये जानना चाहूँ कि एम्प्टी रूम से जो खाली कमरा है, जो खाली घर है, उस घर से कैसे बाहर निकले। And how you enter a locked room, और कैसे जो, जो रूम लॉक था उसमें कैसे तुम प्रवेश किए, मैं ये सब कुछ जानना चाहूँगी। The scientist was always quick temper, जो साइंटिस्ट था बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ा स्वभाव का व्यक्ति था। Now he become furious, अब क्या वो आग बबूला गुस्से में हो गया। You do not understand who or what I am, तुम्हें नहीं मालूम है मैं कौन हूँ और क्या हूँ। ही शाउटेड, वो चिल्लाया। Very well I will show you, मैं कौन हूँ और क्या हूँ। Suddenly he threw off the bandage, whisker, spectacles and even nose. Suddenly मतलब अचानक, ही थ्रू ऑफ द बॉन्डेज, उसने पट्टियों को फेंक दिया, मूछों को फेंक दिया, चश्मों को फेंक दिया, यहाँ तक कि अपने जो नकली नोज था उसको भी फेंक दिया।
It took him only a minute to do this, और यह करने में उसे केवल एक मिनट लगा। The horrified people in the bar found themselves staring a headless man. जो डरे हुए जो लोग थे बार में, वो पाए कि एक ऐसे आदमी को, को देख रहे थे जो बिना सर के था। डरे हुए लोग एक ऐसे व्यक्ति को देख रहे थे जो बिना सर का था। Mister Jaffers the constable now arrived. Mister Jaffer जो कांस्टेबल थे वो आ चुके थे। एंड वाज क्वाइट सरप्राइज, उन्हें बहुत ज़्यादा आश्चर्य हुआ। To find that he had to arrest a man without head, ये जानकर कि उन्हें एक ऐसे व्यक्ति को अरेस्ट करना है जो बिना सर का है। But Jaffer was not easily prevent from doing his duty, लेकिन जाफर अपनी ड्यूटी करने से अपने आप को आसानी से रोक नहीं सकते थे। If magistrates warrant to order to person arrest, then had to arrest, then person had to be arrest with or without his head. अगर मजिस्ट्रेट ने वारंट जारी किया एक व्यक्ति को अरेस्ट करना है तो उसे अरेस्ट ही करना पड़ेगा, चाहे सर का हो बिना सर का हो, लेकिन उसे अरेस्ट करना ही पड़ेगा, करना पड़ेगा। There followed a remarkable scene as the policeman tried to get hold of man who was becoming more and more invisible as he threw off garment after garment, garment after another. There followed remarkable scene, वहाँ पे बहुत ही अद्भुत सीन हुआ। As the policeman tried to get hold of man, जब पुलिसमैन प्रयास कर रहा था एक, एक ऐसे व्यक्ति को पकड़ने का, who was becoming more and more invisible, जो कि ज़्यादा से ज़्यादा अदृश्य होता जा रहा था। As threw off one garment after another, जबकि एक के बाद दूसरे कपड़े को फेंक करके वो अदृश्य होता जा रहा था। पुलिसमैन ऐसे व्यक्ति को पकड़ने का प्रयास कर रहा था जो लगातार अदृश्य होता जा रहा था अपने एक के बाद एक कपड़े फेंक करके। Finally a shirt flew into the air, अचानक क्या हुआ, एक शर्ट हवा में लहराने लगा, हवा में उड़ने लगा। And the constable found himself struggling with someone he could not see. और अंत में जो कांस्टेबल अपने आप को, अपने आप को पाया कि वो ऐसे व्यक्ति को पकड़ने के लिए संघर्ष कर रहा था जो तो उसे देख नहीं सकता, यानी उस व्यक्ति को देख नहीं सकता, उस व्यक्ति को पकड़ने का वो प्रयास कर रहा था। Some people tried to help him, कुछ लोगों ने उस, अ, मिस्टर जाफर को हेल्प करने का प्रयास किया। But found themselves hit by blows, तभी उन्हें क्या लगा, ब्लोज थे, उन्हें मार पड़ी। That seem to come from nowhere, पता नहीं कहाँ से आ रहा था, लेकिन उन्हें भी बहुत ज़्यादा मार पड़ी। In the end Jafar was knocked unconscious as he made at last attempt to hold on to the unseen scientist. अंत में जो जाफर थे, जो कांस्टेबल थे, वो मार खा कर बेहोश हो गए। As he made at last attempt to hold on the unseen scientist, जब वो अदृश्य साइंटिस्ट को पकड़ने का प्रयास कर रहे थे, अंतिम प्रयास के, तो अंत में जाकर वो बेहोश हो गए।
There were there were nervous excited cries of hold him. वहाँ पे नर्वसनेस थी, सब जगह उत्तेजना उत्तेजना से लोग चिल्ला रहे थे, होल्ड हिम, पकड़ो पकड़ो। हर तरफ से नर्वसनेस थी, एक्साइटेशन था और लोग चिल्ला रहे थे पकड़ो पकड़ो। But this was easier said than done. लेकिन करने से कह, कहना आसान था। Griffin had shaken himself free. Griffin अपने आप को आज़ाद करा लिया था। And no one knew where to lay hands on him. और किसी को पता नहीं था उसको पकड़ने के लिए कहाँ हाथ डालना था, क्योंकि पूरी तरह से वो अदृश्य हो चुका था। पूरे कपड़े निकाल फेंक दिया था और पूरी तरह से वो अदृश्य हो गया था। किसी को पता नहीं था उसे कैसे पकड़ना है, कहाँ हाथ डालना है उसे पकड़ने के लिए, क्योंकि पूरी तरह से वो अदृश्य हो गया था, ट्रांसपेरेंट हो गया, गायब हो चुका था। इन दिस वे जो आपका चैप्टर होता है कंप्लीट होता है। I hope you understood this chapter. और इसी तरह के नए वीडियो के लिए you have to subscribe my channel as well as you have to share to others and friends.